Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों, आज से हमने आपके लिए जीव विज्ञान यानी कि Biology की क्लास स्टार्ट कर दी है। बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि सर Biology की क्लास स्टार्ट कर दीजिए, तो हमने आज से आपके लिए Biology की क्लास स्टार्ट कर दी है और इसको आपको मैप से समझाया जाएगा। मतलब अगर पेड़ आ रहा है तो पेड़ दिखाया जाएगा, ह्यूमन की बात होगी ह्यूमन दिखाई जाएगी, अगर फिश होगा, डॉग होगा, कुछ भी होगा, मतलब उसको आपको मैप से समझाया जाएगा। जीव विज्ञान, सामान्य विज्ञान, और इसमें हमने एनसीईआरटी का समावेशन किया है, ये सबसे बड़ी बात इसके अंतर्गत है। तो आज का अपना पहला टॉपिक है जीवधारियों का वर्गीकरण। क्योंकि Biology पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले हमको क्लासिफिकेशन ही पढ़ना पड़ेगा, जिसके अंदर जीव विज्ञान क्या है, पादप विज्ञान, मोनेरा जगत, सजीव जगत और प्रोटिस्टा जगत के बारे में समझेंगे। तो बेसिक से आपको टॉपिक समझाया जाएगा एक स्टोरी के टाइप में। अगर आप इस वीडियो को दो बार देख लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट याद हो जाएगा। अगर आप एक ही बार देखना चाहते हैं, समय नहीं है, तो आप नोटबुक में नोट कर लीजिएगा और रिवाइज इसको कर लीजिएगा, आपको कंप्लीट याद हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं आज के सेशन को। सबसे पहले बात करते हैं जीव विज्ञान क्या है। इसके सामान्य परिचय को देख लेते हैं। तो जीव विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत समस्त जीव सजीवों अर्थात जीवधारियों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। जीव विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है? सजीवों या जीवधारियों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम लेमार्क जो कि फ्रांस के हैं, ट्रेविरेनस जो कि जर्मन के हैं, 1802 में किया था। जीव विज्ञान के दो हिस्से होते हैं, दो भाग हैं। एक होता है बायो, बायो का मतलब होता है जीवन और लोगस का मतलब होता है अध्ययन, यानी कि बायो, बायो और लॉजी, लॉजी से बनता है आपका, लॉजी से क्या बनता है आपका अध्ययन, और बायो से बनता है आपका जीवन। तो जीव विज्ञान के दो भाग होते हैं, जीवन और अध्ययन, यानी कि Biology. क्लियर है? तो आपको समझ में आ गया होगा जीव विज्ञान क्या होता है, जिसके अंतर्गत समस्त सजीवों या जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब समझते हैं आखिरकार जीव सजीवों का अध्ययन किया जाता है तो आखिरकार ये सजीव है क्या, हु इज लिविंग. तो सजीव की बात करें जो रेस्पिरेशन लेते हैं, यानी कि श्वसन करते हैं, सांस लेते हैं, जैसे ह्यूमन हुआ, पेड़ पौधे हुए, अगर यहाँ फिश की बात करें, इसकी बात करें, या बतख की बात करें, या कौए की बात करें, तो ये सभी क्या होते हैं, सांस लेते हैं। ऐसे जो वृद्धि करते हैं, देखिए बच्चे से बड़ा आदमी तक बन जाता है, छोटी मछली से बड़ी मछली बन जाती है, छोटा पेड़ बड़ा पेड़ बन जाता है, छोटा कौवा बड़ा कौवा बन जाता है। तो जिनमें वृद्धि होती है, पोषण होता है, पाचन होता है जिनके अंतर्गत डाइजेशन होता है, उत्सर्जन एक्सक्रिएशन होता है यानी कि मल वगैरह निकलता है, और प्रजनन रिप्रोडक्शन होता है जिससे यानी कि एक से नया बनता है। तो कहने का मतलब यह है कि जिनके अंतर्गत respiration, growth, nutrition, digestion, excretion, reproduction यानी कि श्वसन, वृद्धि, पोषण, पाचन, उत्सर्जन और प्रजनन होता है, वो सभी क्या कहलाते हैं? सजीव कहलाते हैं। तो जिन जीव विज्ञान क्या है? जीव विज्ञान का मतलब होता है जिनके अंदर सजीवों का अध्ययन किया जाता है, जिस क्षेत्र में सजीवों का अध्ययन किया जाएगा वो जीव विज्ञान कहलाएगा। जीव सजीव क्या होते हैं? जो श्वसन, वृद्धि, पोषण, पाचन, उत्सर्जन और प्रजनन करते हैं वो सजीव कहलाते हैं। क्या पौधे सजीव होते हैं? प्रश्न आपका आएगा। क्या टेबल सजीव होती है? तो यहाँ प्रश्न पहला है, क्या पौधे सजीव होते हैं यानी प्लांट सजीव होते हैं, लिविंग होते हैं? तो हाँ, पौधे भी सजीव होते हैं। पौधे सांस लेते हैं और एक तरीके से क्या है, पौधों के मामले में थोड़ा सा उल्टा होता है। पौधे क्या करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं, ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। जबकि मनुष्यों की बात की जाए तो मनुष्य ऑक्सीजन को ग्रहण करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ता है। पौधे श्वसन, वृद्धि, पोषण, उत्सर्जन और प्रजनन की क्रिया पौधों में देखने को मिलती है। अगर हम बात करते हैं, यहाँ टेबल देख लीजिए, जैसे टेबल है तो इस मेज की अगर बात करें तो क्या ये सजीव होगी? नहीं न, आप इस मेज को ऐसा देख रहे हैं, दस साल बाद भी ये ऐसी ही होगी, यानी कि किसी भी प्रकार की कोई वृद्धि नहीं होगी, ये कोई सांस नहीं लेती, इसमें कोई न्यूट्रिशन नहीं होता, नो एक्सक्रिएशन, नो रिप्रोडक्शन, कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये क्या होगा आपका? निर्जीव होगा। तो जिनके अंतर्गत श्वसन, वृद्धि, पोषण, उत्सर्जन, प्रजनन की क्रिया नहीं होती है वो सभी निर्जीव कहलाते हैं। जीव जीव विज्ञान की शाखाएं। अब जीव विज्ञान की दो शाखाएं होती हैं। पहली शाखा है जंतु विज्ञान, जिसे हम जूलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? जूलॉजी। दूसरी है वनस्पति विज्ञान, जिसे हम बॉटनी कहते हैं। तो एक है जूलॉजी यानी कि जंतु विज्ञान और दूसरी है वनस्पति विज्ञान जिसे हम बॉटनी कहते हैं। जीव विज्ञान, जंतु विज्ञान का जो जनक है वो कौन कहलाता है? अरस्तु कहलाता है। जबकि वनस्पति विज्ञान का जनक क्या कहलाता है? थियोफ्रेस्टस कहलाता है। जंतु विज्ञान का जनक अरस्तु कहलाता है, वनस्पति विज्ञान का जनक थियोफ्रेस्टस कहलाता है। और जंतु विज्ञान की बात करें तो जंतु विज्ञान के ये जनक हैं अरस्तु और वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेस्टस हैं। तो प्रश्न यहाँ से बनता है, कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना है। अरस्तु ने अपनी पुस्तक हिस्टोरिया एनिमिलिया एनिमिलियम में लगभग 500 प्रकार के जंतुओं का वर्णन किया है, इसलिए इन्हें जंतु विज्ञान का जनक कहते हैं। तो आपसे पूछेगा अरस्तु की पुस्तक का नाम, तो हिस्टोरिया एनिमलियम। क्या है? हिस्टोरिया एनिमलियम आप अरस्तु की पुस्तक है और इसमें कितने जंतुओं का वर्गीकरण किया है, तो लगभग 500 प्रकार के जंतुओं का इसमें वर्णन किया गया है और इसी वजह से इनको फादर ऑफ एक तरीके से आप Biology कह सकते हैं, यानी कि जंतु विज्ञान के जनक इनको कह सकते हैं। नेक्स्ट है, थियोफ्रेस्टस ने अपनी पुस्तक हिस्टोरिया प्लांटरम, दूसरा है थियोफ्रेस्टस, हिस्टोरिया प्लांटरम में लगभग 500 प्रकार के पौधों का वर्णन किया है, इसलिए इन्हें वनस्पति विज्ञान का जनक कहते हैं। तो वनस्पति विज्ञान का जनक कौन है? थियोफ्रेस्टस। और जंतु विज्ञान का जनक कौन है? अरस्तु। प्रश्न दो ही बनेंगे, जंतु विज्ञान का जनक अरस्तु, वनस्पति विज्ञान का जनक थियोफ्रेस्टस। चलिए कुछ जनकों के बारे में देख लेते हैं, क्योंकि प्रश्न यहाँ से बनता है और इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा अपनी नोटबुक में। जीव विज्ञान Biology की बात करें तो इसका जनक भी कौन है? अरस्तु। और जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी के जनक भी अरस्तु हैं। वनस्पति विज्ञान बॉटनी के जनक हैं थियोफ्रेस्टस। और कोशिका विज्ञान यानी कि साइटोलॉजी जिसके जनक हैं रॉबर्ट हुक। कौन है? रॉबर्ट हुक इसके जनक हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें जीवधारियों का वर्गीकरण, Classification Of Orgnism क्या है? क्लासिफिकेशन और ऑर्गेनिज्म कोशिका यानी कि सेल। सेल जो होता है वो क्या है? आ, सेल यानी कि छोटे छोटे सेल्स होते हैं, उन सेल्स से आपका टिश्यूज बनते हैं, टिश्यूज से आपके ऑर्गन्स बनते हैं, ऑर्गन से आपका ऑर्गन सिस्टम बनता है और ऑर्गन सिस्टम से आपका ऑर्गेनिज्म यानी कि जीव बनता है। तो जीव की जो संरचना होती है वो कोशिका से शुरू होती है। अगर हम सेल के अंदर भी बात करें तो फिर यहाँ डीएनए की बात करेंगे, डीएनए के बाद भी बात करें तो जीन्स की बात करेंगे। तो कहानी जीन्स से शुरू होती है, जीन्स से डीएनए, आरएनए, जहाँ से आपकी सेल, सेल से आपका टिश्यू ऊतक, और ऊतक से आपके अंग बनते हैं, अंग से आपके अंगतंत्र बनते हैं और अंगतंत्र से आपके जीव का निर्माण होता है। तो जीवधारियों के इस तरीके से वर्गीकरण किया गया है। अब यहाँ पर देखेंगे कुछ सिस्टम देख लेते हैं, जैसे ये टिश्यूज़ हैं, ये क्या है? छोटे छोटे आपको दिख रहे हैं, ये क्या है? टिश्यूज़। उसके बाद ऑर्गन सिस्टम, जैसे आपका फेफड़ा हो गया, हाथ पैर, घुटना हो गया, तो ये सभी क्या है? ऑर्गन सिस्टम के पार्ट हैं। जबकि ब्लड के अंदर जो होती हैं वो सेल्स होती हैं, सेल्स से आपका टिश्यूज़ बनता है, टिश्यूज़ से आपका ऑर्गन बनता है, जिसको हम बोल सकते हैं जैसे पेट का ये ऑर्गन सिस्टम है, ऑर्गन से आपका ऑर्गन सिस्टम पूरा बन जाएगा और उसके बाद यानी कि मनुष्य यानी ऑर्गेनिज्म जीव बन जाएगा। अब बात करते हैं जीवधारियों के वर्गीकरण के बारे में। यहाँ पर देखेंगे तो जीवों के आधुनिक वर्गीकरण की शुरुआत कैरोलस लीनियस ने की। तो जीवों के आधुनिक वर्गीकरण की शुरुआत किसने की, प्रश्न पूछता है। तो जीवों के आधुनिक वर्गीकरण यानी कि मॉडर्न Classification Of Orgnism, तो कौन होगा आपका? कैरोलस लीनियस होगा। क्या होगा? कैरोलस लीनियस है। कैरोलस लीनियस को वर्गीकी का पिता कहा जाता है, यानी कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है। प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कैरोलस लीनियस को क्या कहा जाता है? तो वर्गीकी का पिता यानी कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है। वर्गीकी यानी कि टैक्सोनॉमी के थ्री स्टेप्स होते हैं। पहला है पहचान, वर्गीकरण और नामकरण। आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन, नोमेनक्लेचर। क्या है? Identification, classification, nomenclature. कैरोलस ने एक बुक यानी कि पुस्तक लिखी, सिस्टमा नेचुरिया। क्या है? सिस्टमा नेचुरिया, जिसमें उन्होंने सभी जीवों के वर्गीकरण के लिए उन्हें दो भागों में विभाजित किया। पहला भाग था पादप जगत, जिसे हम प्लांट किंगडम कहते हैं। दूसरा भाग है एनिमल किंगडम, जिसे हम जंतु जगत कहते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें कैरोलस लीनियस की जो पुस्तक है सिस्टमा नेचुरिया, नेचुरिया बोल सकते हैं आप तरीके से, नेचुरल से नेचुरिया। तो पादप जगत और जंतु जगत यानी कि प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम की शुरुआत होती है। तो दो प्रकार में बांटा गया और इनको किस आधार पर बांटा गया? पहचान, वर्गीकरण और नामकरण के आधार पर। तो यहाँ पर वर्गीकरण के आधार पर आप देख रहे हैं। अब बात करते हैं दो जगतों के वर्गीकरण की। तो वर्गीकरण क्या है? Two kingdom classification Carolus Linnaeus ने किया था। पादप जगत, जंतु जगत, प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम। तो आपसे प्रश्न पूछेगा द्वि जगत वर्गीकरण किसके द्वारा दिया गया था जीवधारियों का? तो आप बोल सकते हो कैरोलस लीनियस के द्वारा। थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन किसके द्वारा दी गई थी? तो अर्नस्ट हैकल के द्वारा दी गई थी। किसके द्वारा? अर्नस्ट हैकल के द्वारा। कितने पार्ट बने इसके? पादप जगत, जंतु जगत, protista. Plant kingdom, animal kingdom और प्रोटिस्टा, यानी कि तीन भाग इसके बनते हैं। तो एक प्रोटिस्टा और इसमें क्या हो जाता है? ऐड हो जाता है। पांच जगत अवधारणा क्या है? पांच जगत वर्गीकरण क्या है? तो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन ये आर एच विटेकर के द्वारा दी गई थी। तो प्रश्न पूछता है आपसे पांच जगत अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी? तो five kingdom classification R H Whittaker के द्वारा दिया गया था, जिसमें पादप जगत, जंतु जगत तो पहले ही हो चुके थे, प्रोटिस्टा त्रिजगत में हो गया था, मोनेरा और कवक को यहाँ पर ऐड कर दिया जाता है। किसको? मोनेरा और कवक, जिसको हम मोनेरा और फंगी कहते हैं, इनको यहाँ पर आर एच विटेकर के द्वारा ऐड कर दिया जाता है। सबसे पहले बात करते हैं क्लासिफिकेशन या जीवधारियों का वर्गीकरण, उसमें मोनेरा की बात करते हैं। इस जगत के सभी प्रोकैरियोटिक जीव अर्थात जीवाणु, साइनोबैक्टीरिया तथा आर्किबैक्टीरिया सम्मिलित किए जाते हैं। तो इस जगत में जो प्रोकैरियोटिक जीव हैं, प्रोकैरियोटिक जीव हैं, उसमें जीवाणु, साइनोबैक्टीरिया और आर्किबैक्टीरिया सम्मिलित किए जाते हैं। प्रोटिस्टा की बात करें तो जलीय, यूकैरियोटिक और एक कोशीय इसके अंतर्गत आते हैं प्रोटिस्टा में। इसके एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें अमीबा, प्लाज्मोडियम, परजीवी, युगलिना, युगलिना पादप तथा जंतु के बीच की कड़ी का काम करता है। तो यहाँ पर प्रश्न पूछता है युगलिना क्या है? पादप और जंतु के बीच की कड़ी का काम कौन करता है? युगलिना। पादप और जंतु के बीच की कड़ी का काम कौन करता है? युगलिना। ये प्रश्न पूछता है। प्रोटिस्टा जलीय, यूकैरियोटिक और एक कोशिकीय यानी तीन प्रकार के होते हैं, जिसके उदाहरण है अमीबा, प्लाज्मोडियम, परजीवी, पैरामीशियम और युगलिना। युगलिना पादप और जंतु के बीच कड़ी का काम करता है।
इसके बाद बात करते हैं पादपों की। तो इस जगत में प्राय सभी रंगीन बहुकोशीय प्रकाश संश्लेषण उत्पादक जीव सम्मिलित हैं। पुष्पीय तथा अपुष्पीय बीजीय पौधे सभी इसी जगत के अंग हैं। जंतु की बात करें, एनिमल की बात करें तो सर्वव्यापी यूकैरियोटिक और बहुकोशिक होता है और हाइड्रा, जेलीफिश, सितारा मछली, सरीसृप, पक्षी तथा स्तनधारी जीव सभी इसी जगत के अंग हैं। इसके बाद आता है अंतिम कवक यानी कि फंगी। यह जीव विषमपोषी होते हैं जो पोषण के लिए सड़े गले कार्बनिक पदार्थों पर निर्भर करते हैं, अतः इसे मृत जीवी भी कहा जाता है। मशरूम, यीस्ट, पेनिसिलियम इसी जगत के क्या हैं, सदस्य हैं। इसके बाद आते हैं आपके क्वेश्चन और इन क्वेश्चंस के आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। उम्मीद है आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। इस सेशन के अंदर हमने डिस्कस किया Biology की स्टार्टिंग आपको यहाँ पर करके दे दी है, तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हैं तो बताइएगा और नोटबुक में आप लोग अपने नोट्स बनाते जरूर जाइएगा। उम्मीद है आपका सेशन ठीक रहा होगा और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ इसी प्रकार के टॉपिक्स के साथ, Biology के सेकंड टॉपिक के साथ। Thank you for watching this video.